कॉफ़ी पैक तो आपने बहुत बार अपने चेहरे पे लगाया होगा, क्या इसे आपने अपनी पूरी बॉडी पे लगाया है? कॉफ़ी के फ़ायदे सभी जानते हैं कि इंस्टेंट ग्लो देती है, रंग को साफ़ करती है, पर क्या करें जब पूरे शरीर को चमकाना हो, सिर्फ चेहरे को नहीं, तो आप ये कॉफ़ी से बना हुआ साबुन डेली इस्तेमाल कर सकते हैं और इससे अपने रंग को निखार सकते हैं। इस साबुन को मैंने घर पे बनाया है अपने हाथों से। अगर आप भी इसे बनाना चाहते हैं तो वीडियो को पूरा देखिए। तो यहाँ पे सबसे पहले मैंने एक बाउल ले लिया है जिसके अंदर हम कॉफ़ी डालने वाले हैं। अब आप पूछेंगे कौन सी कॉफ़ी लेनी है, भैया जो आपके घर में कॉफ़ी हो वो ले सकते हैं, नहीं तो बाज़ार में दो रुपये वाले कॉफ़ी के पाउच आते हैं, वो भी दो पाउच इस्तेमाल कर सकते हैं। तो मेरे घर में जो कॉफ़ी पड़ी थी मैंने दो चम्मच वो ले ली है। अब इसके अंदर एलोवेरा जेल डालना है। ये आपको घर वाला जो प्लांट वाला होता है, पौधे वाला होता है, वो नहीं डालना है, मार्केट वाला ही एलोवेरा जेल आपको इस्तेमाल करना है। तो दो चम्मच मैंने ये मार्केट वाला एलोवेरा जेल डाल दिया है और इसे अच्छे से मिक्स कर दिया है, क्योंकि जो मेरी कॉफ़ी थी वो काफ़ी दानेदार थी। एलोवेरा जेल में मिक्स करने से वो घुल जाती है। अब दो चम्मच मैं इसमें चावल का आटा डाल रही हूँ। चावल का आटा मैंने कैसे तैयार किया, चावल को मिक्सी में पीस लिया और ये हमारा चावल का आटा तैयार हो गया। अब ये क्या करेगा, ये जितनी भी डेड स्किन होती है हमारी बॉडी की उसे निकाल के बहुत ही अच्छा ग्लो देता है, रंग को साफ करता है, टैनिंग को निकालता है। दो चम्मच मैं यहाँ पे ग्लिसरीन का इस्तेमाल कर रही हूँ। अब ये जो पैक होता है ना, थोड़ी सी स्किन को ड्राई कर देता है। सर्दियों का मौसम है, वैसे भी स्किन ड्राई हो जाती है, तो उसको सॉफ्ट बनाने के लिए मैंने यहाँ पे ग्लिसरीन का इस्तेमाल किया है। अब भैया मैं तो चाहती हूँ कि मेरी जो स्किन है ना वो ग्लो करे। कैसे ग्लो करे? जैसे हीरोइनों की करती है। तो मैं यहाँ पे दो चम्मच बादाम का तेल डाल रही हूँ। अब आपके पास बादाम का तेल नहीं है तो क्या करें, आप इसमें नारियल का तेल डाल सकते हैं, वो भी नहीं है जैतून का है वो डाल सकते हैं, पर सरसों का तेल मत डालिएगा क्योंकि सरसों का तेल इसमें नहीं जाता है और वैसे भी वो स्किन के लिए इतना अच्छा नहीं होता है। अब साबुन बनाने के लिए मैंने यहाँ पे ले लिया है सोप बेस। ये बहुत ही अच्छा होता है स्किन के लिए क्योंकि इसमें ज़्यादा केमिकल्स का इस्तेमाल नहीं होता है। मैं एक साबुन के लिए हमेशा 100 ग्राम लेती हूँ, तो मैंने यहाँ पे 200 ग्राम लिया है। अगर बच जाएगा तो हमारा एक्स्ट्रा साबुन बन जाएगा। वैसे मैं।
बहुत सारे मेरे व्यूअर्स पूछते हैं कि मैम हमारा जो साबुन है ना वो सेट नहीं होता है, सॉफ्ट रह जाता है। तो उसको मैं बताती हूँ क्यों ऐसा होता है। हम लोग क्या करते हैं कि जो पैक होता है ना वो ज़्यादा क्वांटिटी में बना लेते हैं और सोप बेस कम क्वांटिटी में लेते हैं। तो आपको क्या करना है, हमेशा सोप बेस ज़्यादा लेना है, पैक कम लेना है। अगर पैक ज़्यादा होगा तो जाहिर सी बात है वो सेट नहीं होगा। अब मैंने क्या किया, यहाँ पे छोटे पीसेस में इस सोप बेस को काट लिया और एक स्टील के बाउल में रख के इसे डबल बॉयलर से मैं मेल्ट कर रही हूँ। यानी कि एक पैन में मैंने पानी रखा और उबलने के लिए रख दिया, उस पर ये बाउल रख दिया। अब जैसे जैसे पानी उबलेगा ये जो सोप बेस है हमारा धीरे धीरे पिघलता जाएगा, मेल्ट होता जाएगा। जब ये एकदम लिक्विड फॉर्म में आ जाए, जब सारा लगे कि आपको पूरा जो सोप बेस है वो पूरा मेल्ट हो गया है, पिघल गया है, तब आपको ये जो पैक है इसके अंदर मिक्स करना है इस तरह से। तो यहाँ पे आप देखेंगे जो पैक है वो बहुत ही आसानी से इस सोप बेस में मिक्स हो जाता है, कोई भी आपको गुठलियाँ, लम्स वगैरह नहीं नज़र आएंगे। ये देखिए ऐसा लग रहा है कि इसी कलर का सोप बेस है, तो ऐसे अच्छे से मिक्स हो जाता है। अब क्या करेंगे, गैस को बंद कर देंगे, इसको उतार लेते हैं और इसे चलते हैं सेट कर लेते हैं। मैं आपको दिखाती हूँ कैसे सेट करना है। तो यहाँ पे मैंने लिया है ये सोप मोल्ड। ये आपको बर्तन वालों की दुकान पे भी कई बार मिल जाते हैं, नहीं तो मैंने तो ऑनलाइन लिया। ये देखिए अलग-अलग डिज़ाइन के हैं, क्योंकि मैं बहुत तरह के सोप बनाती रहती हूँ। मेरे यूट्यूब चैनल पे आपको मिल जाएंगे। मैंने अभी तक बहुत तरीके के साबुन बनाए हैं, सर्दी के अलग, गर्मी के अलग, बहुत तरीके के। तो आप देखना चाहते हैं तो मेरे यूट्यूब चैनल पे आप देख सकते हैं, तो आप और उन्हें ट्राई भी कर सकते हैं। तो मैं खुद से साबुन बनाती हूँ और हमेशा यही साबुन अपने लिए यूज़ करती हूँ। तो मैंने यहाँ पे ये डिज़ाइन वाला सोप मोल्ड ले लिया है और इसके अंदर ये पूरा जो मिक्सचर है मैं फिल करने वाली हूँ, क्योंकि आज मैं इस डिज़ाइन में बनाने वाली हूँ ताकि देखने में सुंदर लगे। बहुत सारे मेरे ऑडियंस है वो पूछती है कि मैम क्या इसे हमें फ्रिज में रखना पड़ेगा सेट होने के लिए? तो ऐसा बिल्कुल नहीं है। अगर आपने मिक्सचर बिल्कुल परफेक्ट बनाया है तो कभी भी इसे फ्रिज में रखने की ज़रूरत नहीं पड़ती है। साथ ही इसकी जो शेल्फ़ लाइफ है वो तीन से चार महीने आप आराम से अपने इसे बाथरूम में रख सकते हैं। इस साबुन को कभी भी फ्रिज में रखने की ज़रूरत नहीं पड़ती है, बहुत अच्छे से सेट होता है। अगर आप मेरी जो रेसिपी है इसको फॉलो करते हैं तो आपका जो साबुन है बहुत अच्छे से सेट होगा।
और कभी भी आपको इसे फ्रिज में रखने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। आप देखेंगे ये बाहर ही बहुत अच्छे से सेट हो जाता है, चार से पाँच घंटे लगते हैं। और यहाँ पे देखिए कितने अच्छे से हमारा जो साबुन है वो सेट हो चुका है। ये देखिए कितना प्यारा लग रहा है। कोई भी इसे देखकर ये नहीं कह सकता कि इसे हमने घर पे बनाया। देखिए कितना सुंदर लग रहा है। अगर इस तरह का साबुन आप मार्केट से ख़रीदते हैं तो मुझे लिख के बताइएगा कि आपको कम से कम कितने का पड़ेगा, क्योंकि ये साइज़ में भी काफ़ी बड़ा है। जो मार्केट के साबुन आते हैं छोटे साइज़ के होते हैं, तो ये काफ़ी बड़े साइज़ का भी साबुन है। और आप जानते हैं कि ये हाथ से बना हुआ है और हैंडमेड चीज़ें कितनी महंगी मिलती है। तो एक साबुन हम ट्राई भी करने वाले हैं। बहुत सारे लोग कहते हैं मैम झाग नहीं देते। तो यहाँ पे ये जो साबुन है, मैं ये तो नहीं कहूँगी कि ये दूसरे साबुन की तरह बहुत ज़्यादा झाग देगा, क्योंकि इंग्रेडिएंट्स के ऊपर मैटर करता है कि मैंने क्या इंग्रेडिएंट्स यूज़ किया है। क्योंकि इस साबुन में मैंने तेल का ज़्यादा इस्तेमाल किया है तो ये उतना झाग तो नहीं देगा जितना नॉर्मल देता है, बट झाग देता है, आपके सामने है, कम देता है। बट जहाँ तक क्लीनिंग की बात है, ये बहुत अच्छे से आपके मैल को हटाता है और अच्छे से गंदगी को साफ़ करता है और बहुत ही अच्छा ग्लो भी लेकर आता है। मैं इन्हीं साबुन को बनाकर अपने लिए यूज़ करती हूँ और आपके सामने मैं इसे यूज़ करके भी दिखा रही हूँ। तो मैंने जैसे बोला कि बहुत ज़्यादा झाग तो ये वाला साबुन नहीं देगा, वैसे और बहुत सारे साबुन हैं जिसमें झाग आता है, वो इंग्रेडिएंट्स पे डिपेंड करता है कि हमने क्या इंग्रेडिएंट्स यूज़ किए हैं। बट आपके सामने मैं यहाँ पे अपने हैंड्स को क्लीन करके दिखा रही हूँ और आप देख सकते हैं मेरे हाथ कितने अच्छे से साफ़ हो गए हैं। तो आज का वीडियो अगर अच्छा लगे तो लाइक कमेंट शेयर ज़रूर करिएगा।